Hello friends, welcome to learn services, this is RAMSONI. आज हम बात करेंगे agriculture sector reforms bill. Agriculture sector reforms bill में इस समय क्या कंट्रोवर्सीज हैं, आखिर पूरे देश में प्रोटेस्ट क्यों हो रहे हैं, इनके बारे में चर्चा करेंगे। This is gonna be very important topic. बस आपको सिर्फ ये काम करना है कि आपको वीडियो अंत तक देखना है, जिससे आपको कंप्लीट फुल क्लैरिटी मिल पाए। तो आइए बात करते हैं Agriculture Sector Reform Bill क्या है, इसमें क्या प्रॉस है, क्या कॉन्स है, उन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। दोनों ही पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स को डिस्कस किए जाएंगे। समरी आप कर सकते हैं और बाद में अपने कंक्लूजन को नीचे आप कमेंट में रिप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Let's begin this one. देखिए, यहां पर देखा जाए तो Agriculture Sector Reforms Bill हमारी गवर्नमेंट लेके आई। राज्यसभा ने उनमें से दो बिल को पास कर दिए हैं। कुल तीन बिल लेके आने थे, उनमें से दो को पास कर दिए हैं। ये farm reform bill जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है। हम इनके बारे में जानेंगे, बेसिकली प्रोटेस्ट क्यों हो रहे हैं, आखिर जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका क्या दलील है। बेसिकली हरियाणा और पंजाब, जो कि बेसिकली यहाँ पर यही दो रीज़न है जिनको काफ़ी एडवांटेज मिला ग्रीन रेवोल्यूशन का। तो बेसिकली इनके प्रोटेस्ट होने का बड़ा कारण क्या है, और बीजेपी का जो एलाई है जिसका नाम है शिरोमणि अकाली दल, तो शिरोमणि अकाली दल ने बेसिकली क्यों छोड़ दिया, इनके बारे में बात करेंगे। वेल, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो फार्मर्स का कहना ये है कि जो farm produce trade and commerce promotion and facilitation ordinance 2020, इसको बिल पास कर दिया गया। इस बिल को बोला जा रहा है कि ये बोल रहा है एपीएमसी बाईपास ऑर्डिनेंस। ये देखा जा रहा है एपीएमसी का मतलब है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। इसका मतलब ये है कि जो आपके जिले में जो मंडी होती है ना, मंडी, सिंपल सी बात है, लेमन लैंग्वेज समझें, मंडी जो होती है इसको बोलते हैं APMC, agriculture produce market committee. तो इनका जो बिल है वो फार्मर से कहना यह है कि ये इसको बाईपास करना चाहते हैं, जो मंडी है उसको बाईपास करना चाहते हैं। तो the farmers produce trade and commerce promotion facilitation ordinance का मतलब ये है कि जो बिल उन्होंने पास किया ये बेसिकली उसको बाईपास करना चाहता है। दूसरा, essential commodities ordinance, essential commodities amendment की बात करें, इसका मतलब ये है कि the freedom of food stocking by agri business ordinance. इसको लेमैन लैंग्वेज में बताया जा रहा है कि ये क्या है, ये freedom of food stocking by agri business. आपको पता होना चाहिए फूड स्टॉकिंग आपको अलाउड नहीं होती। यदि आप एक किसान हैं तो आप किसी भी फूड की स्टॉकिंग, मतलब स्टॉक नहीं बना के रख सकते काफ़ी लंबे समय के लिए, जिससे कि मार्केट की जो प्राइसेस हैं उसमें फ्लक्चुएशन हो, या आप ये नहीं कर सकते काफ़ी लंबे समय तक उसे अपने पास रखें और बाद में उसको सेल करें, तो ये अलाउड नहीं। तो एग्रो बिजनेस जो है उनको अलाउ किया जाएगा, जो बिजनेसमैन है, जो कॉर्पोरेट हाउसेज हैं, उनको अलाउ किया जाएगा कि फूड की स्टॉकिंग वो काफ़ी लंबे समय तक अपने यहाँ कर सकते हैं। तो ये भी एक दूसरा पॉइंट है, तो कह सकते हैं कि ये भी एक बड़ा पॉइंट है। दूसरा है farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services ordinance.
तीसरा जो बिल है इसकी बात करें तो यहाँ बोला गया contract farming ordinance. Contract farming का मतलब ये कि जो फार्मर हैं एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे उस पर्टिकुलर कॉर्पोरेट सेक्टर से, कॉर्पोरेट हाउस से, जो आपको बेसिकली उस, उस फसल का एक कीमत अदा करेगा। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट साइन यदि हो गया, जैसे कि मैं आपको कहूँ कि यदि कॉन्ट्रैक्ट, हालांकि ये रिलेट करना थोड़ा सा अजीब होगा, बट स्टिल यदि बात करें चंपारण सत्याग्रह की बात करें तो वहां पे जो तीन कथिया प्रणाली थी, क्या थी? तीन कथिया सिस्टम था। तीन कथिया सिस्टम क्या था? तीन कथिया सिस्टम में यह था कि तीन बटा बीस, तीन बटा बीस, तो बीस हिस्से में जो तीन हिस्सा है यहां पर नील की खेती करना कंपलसरी था। यदि आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया तो आपको उस फसल की खेती करना कंपलसरी हो जाएगा, ये भी एक पॉइंट है। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग ऑर्डिनेंस मतलब जो एग्रीकल्चर है वहां पे कॉर्पोरेट सेक्टर की एंट्री करने की बात हो रही है, सिंपल सी बात है। अब देखिए यहां पे पॉइंट क्या है, आखिर मंडी क्या खत्म हो जाएगी इससे, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे। क्या यहाँ पर जो बिजनेसमैन हैं, जो कॉर्पोरेट सेक्टर्स हैं, वो उनको खूब सारा फूड स्टॉकिंग करने की अथॉरिटी मिल जाएगी जिससे कि वो सामान को अपनी मनमर्जी दाम पर बेच पाएँ, तो इसके बारे में बात करेंगे। और तीसरा पॉइंट है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग ऑर्डिनेंस, कि आप यदि एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं तो आपके ऊपर क्या ऑब्लिगेशंस होंगी, क्या क्या कंडीशंस आपको पूरी करनी पड़ेगी, इनके बारे में बात करेंगे। वेल, देखा पहला जो अटेम्प्ट है, जो पहला वाला है उसमें बात किया जा रहा है कि यहाँ पर फार्मर जो है अपना प्रोड्यूस जो भी उन्होंने पैदा किया है, जो भी उनकी फसल है उसको बेच सकते हैं एपीएमसी के अलावा। एपीएमसी का मतलब है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, मतलब जो मंडी है, इनके अलावा भी फार्मर्स बाकी जगहों में अपने सामान को बेच सकते हैं। वेल, देखा जाए तो इसमें बोला गया है, ये काफी क्रूशियल है कि idea is not to shut down APMC. यहाँ पे ऐसा नहीं कि मंडी को बंद किया जा रहा है, लेकिन इसका पर्पज ये है कि फार्मर्स की जो चॉइस है उसको एक्सपांड किया जाए। वेल, देखिए सिंपल सी बात है कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर यदि यहाँ पे एंटर करता है तो कॉर्पोरेट सेक्टर को अब आप बेच सकते हैं, लेकिन कमाल की बात है यदि इस आरटी में क्या होता है कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर होते हैं वो अपनी जो फसल है वो काफ़ी आपकी फसल हो सकता है महंगे दाम पे खरीद लें, दैट्स पॉसिबिलिटी. हो सकता है मंडी में जिस दाम पे आप बेचते हैं उससे महंगे दाम पे, उससे महंगे दाम पर हो सकता है वो खरीद लें। लेकिन कमाल की बात यह है कि यदि सारे फार्मर्स यदि महंगे दाम पे बेचना शुरू कर देंगे तो प्रॉब्लम क्या होगी? प्रॉब्लम ये होगी कि आने वाले कुछ दिनों में आपको मंडी बंद होती हुई नजर आएगी, क्योंकि मंडी में जब कोई सामान बेचेगा नहीं तो मंडी क्यों चलेगी। अब प्रॉब्लम यही है कि यहां पर एक बार महंगे दाम पर आपका सामान उन्होंने खरीदना शुरू कर दिया, उसके बाद उसके बाद वो किस दाम पे बेचेंगे ये उनकी मर्जी पे डिपेंड करता है। तो ये प्रकार से मोनोपोलाइज भी हो सकता है आने वाले कल में कि एक कोई कॉर्पोरेट सेक्टर है वो एक छत्र उसका अधिकार हो जाए, तो किसानों को मजबूर किया जा सकता है। अभी हम बात करेंगे क्या क्या पॉइंट्स हैं, अभी कौन कौन से और पॉइंट बन सकते हैं उसको हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले यदि farmer believes better deal is possible, यदि फार्मर को लगता है कि बेटर डील मिल सकती है उन्हें मंडी के अलावा, तो वहां भी जा सकते हैं। लेकिन एक बड़ा पॉइंट ये है कि यहाँ पे एक बड़ा पॉइंट ये कि यदि मंडी बंद हो जाती है, चूंकि मंडी में ही देखा जाए तो आपको मिनिमम सपोर्ट प्राइस का जो फीचर है ये यहीं के प्राइस से मिलता है। यदि आप किसी से प्राइवेट डीलिंग करते हैं तो वहां पर जो न्यूनतम समर्थन मूल्य की बात की जाती है तो वो वहां पे ठंडे बस्ते में चला जाएगा। तो कई जगह फार्मर्स इसके लिए भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वेल आगे देखते हैं सेकेंड बिल जो है प्रपोज कर रहा है क्या। सेकेंड बिल प्रपोज कर रहा है कि इकोनॉमिक जो एजेंट्स होंगे, ये एजेंट जिनको आप बनाएंगे, जो ये कॉर्पोरेट सेक्टर के जो एजेंट्स होंगे, कॉर्पोरेट हाउसेज होंगे, बड़े-बड़े बिजनेस हाउसेज होंगे, इनको फूड की स्टॉकिंग अलाउड है। आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में फूड स्टॉकिंग जो है किसानों को पहले अलाउड नहीं की गई थी, है ना। लेकिन कमाल की बात है जो इकोनॉमिक एजेंट्स हैं जिनको लाइसेंस दिया जाएगा फूड स्टॉकिंग करने का, वो फूड स्टॉक कर सकते हैं। स्टॉक का मतलब ये कि अपने पास अनाज भंडारण काफी लंबे समय तक कर सकते हैं without the fear of being prosecuted for hoarding. Hoarding का मतलब ये यदि काफी लंबे समय तक आप अपने समाज का अनाज का भंडारण करते हैं और उसको बेचते नहीं है तो कई बार आपके ऊपर चार्जेस लगते हैं कि आखिर ये अनाज भंडारण आप लंबे समय तक क्यों कर रहे हैं। तो कई बार गवर्नमेंट चार्ज लगाती है, लेकिन यहां पर ये चार्ज नहीं लगेंगे। तीसरा पॉइंट यहां पर ये तीसरा बिल बोलता है कि यहां पर framework for farmers to enter into contract farming. अब फार्मर जो है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में एंटर करेंगे, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट आप साइन करेंगे। अब देखिए ये जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा एक रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट होगा, यहां पे कंपनी के साथ ऑब्लिगेशन होगा एक फार्मर का कि आपको वो पैसे तो मिलेंगे लेकिन आपको वो फसल प्रोड्यूस करनी ही पड़ेगी। एक प्रकार से कॉन्ट्रैक्ट वाला सिस्टम यहां पर लाया गया है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। मतलब कुल मिला के फार्मर्स को फिर वो फसल ही पैदा करनी पड़ेगी एक बार यदि आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। लेकिन एक प्रॉब्लम और भी है, इसका बेनिफिट एक तो फार्मर्स को ये मिल सकता है कि हो सकता है, हो सकता है फसल इन केस, चूंकि देखिए एक्चुअली क्या है कि जो बिजनेसमैन होता है बार्गेनिंग उसको ज़्यादा अच्छी आती है। यहां पे कहा गया एक चीज, यहां पे गवर्नमेंट ने कंफ्यूजिंग चीज बोली है, गवर्नमेंट ने कहा कि बिचौलिया हम खत्म कर रहे हैं, लेकिन कमाल की बात है देखिए कारपोरेट सेक्टर आप बीच में लेके आ रहे हैं और वो कॉर्पोरेट सेक्टर फार्मर से पैसे अनाज लेके और फिर बाद में बेचेगा किसको, वो बाद में बेचेगा जिसको कंज्यूम करना है, मतलब जो कंज्यूमर्स हैं। तो आप कैसे कह सकते हैं बिचौलिए खत्म हो रहे हैं? यहाँ तो बिचौलियों का सिस्टम ही आपने ला दिया, तो बिचौलिया तो यहाँ पे आएंगे ही आएंगे, इसमें कोई कंफ्यूजन का कोई गुंजाइश ही नहीं है। तो यहाँ पे तो बड़ा वाला बिचौलिया आने वाला है। तो कंडीशन ये है कि इससे फार्मर्स को ये डर लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो बिजनेसमैन है वो उनसे सस्ते दाम पर कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा ले। चूंकि सामान अनाज के दाम कई बार बढ़ते हैं, कई बार घटते हैं, तो कई बार हो सकता है कि उन्हें सस्ते दाम पे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा ले और मार्केट में यदि अनाज का दाम बढ़ गया तो भी उन्हें उसी दाम पर बेचना पड़ेगा जिस दाम पर उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रखे हैं। ठीक है, तो ये एक पॉइंट है जो फार्मर्स यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अभी और पॉइंट डिस्कस करते हैं। अब देखिए प्रोटेस्टर्स का व्यू पॉइंट क्या है, इनका व्यू पॉइंट ये है कि पहली बात तो ये है कि फ्री मार्केट जो है, ये सिस्टम जो है थोड़ा सा कहीं ना कहीं क्वेश्चन मार्क क्रिएट करता है। और यहाँ पे देखा जाए तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है, ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है जो गवर्नमेंट पे करती थी फार्मर्स को, ये न्यूनतम समर्थन मूल्य का जो कॉन्सेप्ट है, चूंकि ये मंडी में होता था, चूंकि मंडी अब रहेगी नहीं, मंडी जब रहेगी नहीं तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस का कॉन्सेप्ट रहेगा नहीं। चूंकि यदि आप किसी कॉर्पोरेट हाउस के साथ में कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं, इसका मतलब ये प्राइवेट डील है, ठीक है, तो यहां पर यह प्रॉब्लम आएगा। दूसरा प्रॉब्लम है minimum support price works in the formally regulated APMC, मतलब mandi, and not in private deal. तो ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं। यहां पॉइंट देखा जाए तो लास्ट एग्रीकल्चर सेंसस की डेटा लें, 2015-16 का डेटा जो है हमारे पास, वहां शो करता है 86% हमारे यहां जो लैंड होल्डिंग है उसमें स्मॉल और मार्जिनल है। देखिए एक्चुअली क्या होता है कि यहां पर हमारे देश में जो फार्मर्स हैं, यहां पे लिखा हुआ फार्मर्स जो हैं वो net buyers of the food हैं। ऐसा नहीं कि वो फार्मर्स जो है प्रोड्यूस को सेल करते हैं, केवल वो चीजें जनरेट करते हैं और सेल करते हैं। अधिकांश जो है कुछ चीजें आप प्रोड्यूस करते हैं लेकिन बाकी चीजों को आप क्या खरीदते हैं। अब खरीदते हैं तो यहां पे जो कॉर्पोरेट हाउस है, यहां पे जो कॉर्पोरेट हाउस है, यदि इनके साथ किसी का लीगल ऑब्लिगेशन हो गया तो जितना भी आपके खेत में फसल होती है वो सारी की सारी फसल आपको बेचनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि आप उसको पर्सनल यूज में या इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो कॉन्ट्रैक्ट के ऑब्लिगेशंस होते हैं, यदि आप उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं करते तो आपके ऊपर पेनाल्टी लगेगी। अब प्रॉब्लम क्या होता है कि यहां पर जो कॉर्पोरेट हाउसेस होते हैं ये आपको महंगे दाम पर सामान बेचेंगे। क्योंकि देखिए बिजनेस का एक उसूल है, बिजनेस का उसूल ये है कि कॉर्पोरेट हाउस कोई ऐसा तो है नहीं कि मुफ्त में आपको सर्विस प्रोवाइड कराएगा। कॉर्पोरेट हाउस यदि वहां पर करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो वही फार्मिंग सेक्टर, वही एग्रीकल्चर से वो करोड़ों रुपए कमाएगा। तो ये पैसे किसके पास जाएंगे? ये पैसे कॉर्पोरेट हाउस के पास जाएंगे। और ये पैसे निकलेंगे किससे? अब भी ऐसी बात है, निकलेंगे बेसिकली उन लोगों से, उन फार्मर से कि जो अपनी फसल को पैदावार पैदा करते हैं। वेल, देखिए यहां पे पॉइंट ये है कि ये जो स्मॉल फार्मर्स हैं, ये फार्मर्स क्या करते हैं, इन फसल को खरीदना भी नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि इनके पास इतना जनरेशन नहीं होता कि ये उन सारी चीजों को प्रोड्यूस कर सके, तो कई सारी चीजें इन्हें खरीदना भी पड़ता है। तो कमाल के बाद जब खरीदने जाएंगे, बेचने जाएंगे तो इन्हें सस्ते दाम पे बेचना पड़ेगा, लेकिन जब खरीदने जाएंगे तो इन्हें महंगे दाम पे खरीदना पड़ेगा। ये पॉइंट है। मतलब ये डायरेक्टली किसानों से नहीं खरीद सकते, मतलब ये डायरेक्टली किससे खरीदेंगे, ये उन कॉर्पोरेट हाउस से उन्हें खरीदना पड़ेगा। अब ना यहां पे पॉइंट एक और है, यदि प्रेजेंट टाइम में देखा जाए तो मार्जिनल फार्मर्स का जो ग्राफ है, आप देख पा रहे होंगे क्या ग्राफ है, एक बहुत बड़ा मैसिव ग्राफ है। आप देख सकते हैं मार्जिनल फार्मर्स की संख्या हमारे देश में काफी तेजी से बढ़ी है। यदि हम 1970-71 से देखें और 2015-16 में देखें तो मार्जिनल फार्मर्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। ये चीज़ हज़ार में लिखी हुई है और आप देख सकते हैं कितना बड़ा फिगर है। इसमें आप जीरो जीरो लगा दो, वन टू थ्री, सैकड़े, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, दस करोड़ हमारे यहाँ मार्जिनल फार्मर्स हैं। इसके अलावा बाकियों की बात करें उनकी संख्या काफ़ी कम है, स्मॉल है, सेमी मीडियम है, मीडियम, लार्ज, लार्ज की संख्या काफ़ी कम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका संख्या काफ़ी कम है, महज आठ लाख अड़तीस हज़ार लार्ज फार्मर्स हैं, लेकिन स्मॉल मतलब मार्जिनल फार्मर्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा है।
वेल, यहां पे एक पॉइंट ये है, एक सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क क्रिएट होता है वो ये है कि कई बार क्या होता है कि फार्मर्स के पास में स्टोरेज करना उनके लिए मुश्किल होता है, तो उनके पास चूंकि कैपेसिटी है नहीं स्टोरेज की, तो कई बार जो बार्गेनिंग पावर है उनका इतने इफेक्टिव होगा नहीं कि वो राइट प्राइस जो है डिमांड कर पाए। दैट्स बिगेस्ट प्रॉब्लम. यदि आपके पास स्टोरेज है नहीं तो राइट प्राइस आप डिमांड नहीं कर पाओगे, क्योंकि ऑब्वियस बात है जब प्रोड्यूस होता है, जब मार्केट में खूब सारा प्रोड्यूस होता है, उस समय प्रोडक्ट की प्राइस ऑलरेडी बहुत नीचे चली जाती है और आपके पास कोई स्टोरेज तो है नहीं, तो आपको उस समय कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट जो आप करोगे हो सकता है वो सस्ते दाम पे चली जाए। ये भी एक, एक क्वेश्चन मार्क है, ये भी फार्मर सोचते हैं कि यहाँ भी हमें एक्सप्लॉयटेशन किया जा सकता है। तो ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब देखिए यहाँ पर एक एडवांटेज क्या है। एडवांटेज की यदि हम बात करें तो यहां पर यह जरूर है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में यह होगा कि जो बिजनेसमैन है वो आपको एक फिक्स प्राइस देगा। मान लीजिए सपोज करिए चावल की खेती में आपको सौ रुपए लगते हैं और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग यदि हो गया कि एक सौ बीस रुपए हम आपको देंगे तो एक सौ बीस रुपए आपको फिक्स मिल जाएंगे। लेकिन क्वेश्चन मार्क क्रिएट होता है कि यदि ये सामान जो है मार्केट में डेढ़ सौ रुपए में बिक रहा है तब भी आपको एक सौ बीस रुपए में सामान बेचना पड़ेगा यदि आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है। दूसरा प्रॉब्लम यह है कि यदि मार्केट में ये बिजनेसमैन जो है ये आपसे एक सौ बीस रुपए में सामान खरीद रहा है तो वापस से सामान कितने बेचेगा, वापस से ये सामान बेचेगा कम से कम दो सौ रुपए में, क्योंकि ये अपना मार्जिन अच्छा खासा निकालेगा। लेकिन जब आप सामान खरीदने जाओगे तो बेचोगे तो आप सौ रुपए में, एक सौ बीस रुपए में, जब आप खरीदने जाओगे तो आपको दो सौ रुपए में सामान मिलेगा। तो फार्मर्स को ये डर है कि यदि यहां पर बिजनेसमैन घुस आया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हालांकि हमारे देश में जो फार्मिंग सेक्टर है, पहले आपको पता होना चाहिए बहुत सारे बिचौलिए हुआ करते थे, जिसके कारण हमारा जो फार्मिंग सेक्टर जो किसान थे वो काफ़ी परेशान थे। हालांकि किसान तो अभी भी परेशान है बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर की काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है, जगह जगह इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम है, जगह जगह इरिगेशन सिस्टम की प्रॉब्लम है, जगह जगह सूखे की प्रॉब्लम होती है जिनके कारण उनकी फसल खत्म हो जाती है। गवर्नमेंट जो है बहुत सारे प्रॉमिस करती है कि इंश्योरेंस हम बहुत सारे प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन इसके बाद भी इंश्योरेंस जो है हमारे यहाँ जो कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो अधिया और तिहरे पे लेते हैं कि वो क्या होता है, उनके पास लैंड रजिस्टर्ड नहीं होता, बल्कि वो किसी और का लैंड लेते हैं और उसमें प्रोड्यूस करते हैं। आप सपोज करिए यदि आपने लैंड ले रखा है तो जिसके नाम पे लैंड है उसको उसका फायदा मिलेगा, जो उसमें एज ए टीनेंट जो काम कर रहा है, एज ए किराएदार जो काम कर रहा है, उसको पैसे तो मिलेंगे नहीं। तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं कहीं ना कहीं इनफेक्टिव हैं। गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसी ज़्यादा इफेक्टिव बनाने की जरूरत है, जिससे हमारे देश में जो किसान हैं जो सुसाइड कर रहे हैं वो कम हो। दैट्स बिगेस्ट प्रॉब्लम. तो आई होप सो कि आने वाले कल में गवर्नमेंट कुछ बदलाव करेगी, लेकिन प्रोटेस्ट के जो मेजर रीजन है वो ये रीजन है। पहला ये है कि यदि कॉर्पोरेट हाउस घुसता है अंदर तो मंडी के खत्म होने की संभावना। दूसरा पॉइंट यहां पर यह है कि ऐसी पॉसिबिलिटी कॉन्ट्रैक्ट यदि आप साइन करोगे तो कॉन्ट्रैक्ट के अपने लीगल ऑब्लिगेशंस होते हैं, तो उन्हें लगता है कि हो सकता है जो बिजनेसमैन है वो उन्हें मैनिपुलेट करके सस्ते दाम पे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा ले और बाद में उन्हें मजबूर कर दे। तीसरा पॉइंट यहाँ पर यह है जो सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कस करने के लिए है, और वो ये है कि यहाँ पर एक डर सा पैदा हो गया है लोगों के माइंड में कि हो सकता है हो सकता है चूंकि हमारी लैंड होल्डिंग काफ़ी कम है और लैंड होल्डिंग यदि हमारी कम है तो हो सकता है कि ये सामान हमें काफ़ी महंगे दाम पे खरीदना पड़े। और सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि ये एजेंट जो है, हो सकता है फूड की स्टॉकिंग काफ़ी अच्छी, काफ़ी बड़ी करें, कि बिजनेसमैन के पास काफ़ी पैसा होता है, वो स्टोरेज हाउस बड़ा बना सकता है और वो सामान तभी बेचेगा जब सामान के दाम ज़्यादा होंगे। तो ये भी एक बड़ा डर किसानों के माइंड में है, जिससे उन्हें महंगे दाम पे सामान खरीदना पड़ेगा। ये भी एक बड़ा पॉइंट है जो एक कंसर्न क्रिएट करता है, इसके कारण पूरा व्यापक तौर पर इस समय प्रोटेस्ट चल रहे हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, मैंने आपको पॉइंट बताया प्रोटेस्टर के भी पॉइंट, आप समझ सकते हैं बेसिकली इसका पॉइंट क्या है। फिलहाल यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों को भी शेयर कर दें कि आखिर कंट्रोवर्सी की मेन वजह क्या है। और फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, और नीचे अपने ओपिनियन देना जरूर, अपने ओपिनियन जरूर दें, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो, ओपिनियन जरूर दें। ऑलराइट, ओके, देन मिलते हैं फिर, bye bye, take care, thank you so much.